11 साल की Kashmir की बेटी ने फिर से किया पूरे जम्मू Kashmir का नाम रोशन। 11 साल उम्र बहुत छोटी है, लेकिन कहते हैं ना, जब कुछ करना हो तो हौसले बहुत बुलंद रहते हैं। आपको बता दूं कि 11 साल की बेटी ने गोल्ड जीता है National Pencak Silat Championship में, और ये चैंपियनशिप जो है बिहार में हो रही थी, जहां पर बहुत सी स्टेट्स और यूटीज से जो है वो बच्चे आए थे वहां पर। लेकिन आपको बता दें कि इस Kashmir की बेटी, जिसकी उम्र महज 11 साल है और जिसका नाम है Dar Saawya Ashiq, आज इसने जम्मू Kashmir का नाम रोशन किया है। अगर हम Pencak Silat game की बात करें तो इस गेम में आप भी जानते हैं कि कितनी ज़्यादा फोर्स लगती है और ध्यान भी रखना पड़ता है, क्योंकि इस गेम में आपको चोट लगने का खतरा भी रहता है। लेकिन फिर भी इस Kashmir की बेटी ने जो है वो गोल्ड जीता। और आपको आज बता दें कि आज इसके पोटेंशियल की बात हो रही है कि जितना पोटेंशियल इस बेटी में है जो 11 साल की है। अगर आप एक 11 साल के बच्चे की उम्र की बात करें तो इतनी बड़ी उम्र नहीं है, कम समझी रहती है, लेकिन इस उम्र में भी एक समझ है कि अपने जम्मू Kashmir को गोल्ड जितवाना है और अपने जम्मू Kashmir क्या पूरे भारत का नाम जो है वो रोशन करना है। आपको बता दें कि इस बेटी ने पहले जो है सिल्वर और ब्रॉन्ज भी जीते हैं, लेकिन आपको ये भी बता दें कि इस बार नेशनल में रिप्रेजेंट किया है अपने जम्मू और Kashmir को और वहीं गोल्ड जीतकर जो है वो वापस आने का काम किया है। लेकिन आपको बता दें इसका नाम है Dar Saawya, Dar Saawya Ashiq है इसका नाम, जो कुलगाम की रहने वाली है और कुलगाम के अंदर मीर बाज़ार की रहने वाली है। इस बेटी ने बताया कि जिस तरह से इनके कोच और इनकी फैमिली ने सपोर्ट किया वो बहुत ही ज़्यादा काबिल तारीफ़ है, और ये भी कहा कि परिवार मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है। आम खास तौर पर हम अपनी बच्चियों को ऐसे गेम्स के लिए जो है वो सपोर्ट नहीं करते। हमें लगता है कि बच्चियां हैं क्या ही कर लेंगी, अगर बच्चियां हैं आप यही सोचते रहोगे कि क्या ही कर लेंगी तो हमारी बच्चियां जो है वो कुछ कर नहीं पाएंगी। लेकिन अब मैं आपको बता दूं कि जिस तरह से इन्होंने यहाँ पर National Pencak Silat Championship जीती और वहीं पर गोल्ड अपने नाम किया। और आपको ये भी बता दें कि इस 11 साल बेटी के बाप का नाम है आशिक हुसैन डार और इस बेटी का नाम है Dar Saawya Ashiq. ये मीर बाजार कुलगाम की रहने वाली हैं। इलेवेंथ नेशनल में इन्होंने प्री टीन जीता, pre junior and junior championship में जो है वो हिस्सा लिया, लेकिन गोल्ड अपने नाम किया। और ये जहाँ पर इवेंट हो रहा था ये था Pataliputra sports stadium in Patna Bihar में, जहाँ पर 34 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी से बच्चे पहुँचे थे और 1400 प्लेयर्स में से गोल्ड जीतना कोई छोटी बात नहीं है। यानी अगर हम बात करें तो 1399 बच्चों को पीछे छोड़कर यहाँ पर Dar Saawya Ashiq ने गोल्ड को अपने नाम किया। सिक्स ग्रेड में पढ़ने वाली ये बच्ची, छठवीं क्लास के बच्चे को कितनी ही नॉलेज रहती है कि मैंने अपने देश को रिप्रेजेंट करना है, लेकिन जब जज्बा हो और अल्लाह साथ हो तो आप कुछ भी कर सकते हैं। के वाई इंटरनेशनल स्कूल हरनाग अनंतनाग में ये पढ़ती हैं और इसकी इस अचीवमेंट को, यानी जो साव्या ने गोल्ड जीता, अपने कोच आसिफ को डेडिकेट करती हैं और अपनी फैमिली को डेडिकेट करती हैं। और साव्या ये भी कहती हुई दिखाई देती हैं कि जम्मू Kashmir में लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर है, एजुकेट फैसिलिटीज़ नहीं है और बेटर फैसिलिटीज़ की वजह से बच्चा जो है वो यहाँ पर कुछ नहीं जीत पाता। अगर बेटर फैसिलिटीज़ होती तो हम जो है वो बहुत आगे तक जा सकते हैं। अब साव्या की बात करते हैं, साव्या कहती हैं कि मैं फ़ोन और टेलीविज़न से दूर रहती हूँ, एक हेल्दी लाइफस्टाइल जीती हूँ, एक हेल्दी लाइफस्टाइल के साथ साथ मुझे पता है कि मुझे कब पढ़ना है और मुझे पता है मुझे कब खेलना है। खेलने के साथ साथ फिजिकली स्ट्रेंथ होना और मेंटली आपका माइंड अच्छा होना वो भी बहुत है, यानी मेंटली आप जो है वो बिल्कुल फिट होने चाहिए। साविया इस पर भी गौर करती हैं। और आपको ये भी बताएं कि उन्होंने पेरेंट्स से अपील की है कि वो अपने बच्चों को जो है वो स्पोर्ट्स की ओर धकेलें और उन्हें कभी भी let down करने के लिए ना कहें और ना ही ऐसा कहें कि बेटी है क्या ही कर लोगी। Dar Saawya Ashiq के पिता जो हैं आज, यानी उसके पेरेंट्स जो है वो बहुत ज़्यादा जो है प्राउड है अपनी बेटी पर और वो कह रहे हैं कि आज हमारी बेटी ने हमारा नाम जो है वो रोशन कर दिया। सब अपनी बेटियों को इसी तरह से सपोर्ट करें और अल्लाह जो है सब बेटियों को इसी तरह से जो है आगे लेकर जाए। Dar Saawya Ashiq जो कुलगाम की रहने वाली है, मीर बाज़ार की, उन्होंने गोल्ड जीतकर National Pencak Silat Championship में जो है नाम रोशन किया। और आपको ये भी बता दें, वो ये भी कह रही हैं कि इसके आगे उनका सफ़र जो है वो जारी रहेगा। इस गेम में जो है बहुत ज़्यादा पोटेंशियल लगता है, इसीलिए फ़ोन और टीवी से दूर होकर वो फिजिकली एक्सरसाइज, योगा भी करती हैं, फिजिकली अपने आप को फिट रखती हैं और साथ में मेंटली भी फिट रहती हैं ताकि वो गेम पर कंसंट्रेट कर पाएँ। जहाँ पर चौदह बच्चों, चौदह सौ बच्चों में से जो है साविया की बात करते हैं, Dar Saawya की, उन्होंने जो है गोल्ड जीता है और इस खिताब को अपने नाम किया है।